तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ गूगल की जो Google Photos App होती है दोस्तों, उसके अंदर एक कमाल का नया अपडेट आया और बहुत ही कमाल का वहाँ पर नया फीचर जोड़ दिया गया है जिसका नाम है लॉक फोल्डर। दोस्तों ये ये फीचर आपको कहाँ मिलेगा, कैसे यूज़ करेंगे, तो आगे वीडियो बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ फोटोज़ के लॉक फोल्डर के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको अपने Google Photos को अपडेट या डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर आप चाहें तो सर्च मार लीजिए, चाहे तो आप अपडेट वाले कॉलम में जाएंगे तो भी मिल जाएगा। तो उसको जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको जाना है लाइब्रेरी वाले ऑप्शन पे। लाइब्रेरी पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ यूटिलिटी ऑप्शन पे। यूटिलिटी पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक शो हो जाएगा कि लॉक फोल्डर के बारे में सेटअप हुआ, लॉक फोल्डर कैसा आएगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैं आ गया हूँ तो आपको सबसे पहले ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा, सेटअप आर लॉक फोल्डर। जब आप पहली बार इसको ऑप्शन खोलेंगे, मतलब कि आपको सेटअप करना है लॉक फोल्डर के लिए, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप नीचे पढ़ भी रहे होंगे, लिखा भी आ रहा है high sensitive photos and videos को आप यहाँ पर हाइड कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसको सेटअप कर लेंगे एक बार, उसके बाद ये आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा लॉक फोल्डर का, आपको दिख रहा होगा। आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, ये आपसे अपना पैन, पैटर्न या फिर आपका फिंगरप्रिंट या फिर फेस अनलॉक जो भी आपने दिया होगा वो आपसे मांगेगा। जैसे ही आप यहाँ पर अपना पैन, जो भी आपका फ़ोन का पैन पैटर्न जो भी पासवर्ड हो आप डाल देंगे, उसके बाद ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप फोटोज़ और वीडियोस को हिडन कर सकते हैं। आप देख रहे हैं elsewhere in Google photos, जो भी आप यहाँ पर हिडन करेंगे वो कोई सी भी ऐप में नहीं दिखने वाला। लाइक गैलरी या कोई भी फोटोज़ की ऐप होगी वहाँ पर कुछ भी नहीं दिखने वाला, तो वो पूरी तरह से हाइड हो जाएगा। और यहाँ पर सबसे मेन चीज़ ये है दोस्तों, अगर जो भी आप इसमें आइटम को डालेंगे उसके बाद अगर आप अपने मोबाइल को चेंज करना चाहते हैं या फिर रीसेट करते हैं तो उससे पहले आपको अपने फोटोज़ और वीडियोज़ का बैकअप लेना होगा, नहीं तो वो डिलीट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ऐड कैसे करना है, तो यहाँ पर हाइड करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करना है प्लस वाले आइकन पे। जैसे ही प्लस पे आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपसे पूछेगा कौन से वीडियोस को करना है, आपको जिसको भी करना है फोटोज या वीडियोस को आपको उस पर टिक कर लेना है और यहाँ पर मूव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मूव पे क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पर बता भी रहा होगा जो भी आप इस फोल्डर को जो भी यहाँ पर डालेंगे आइटम को, आप उसको शेयर नहीं कर सकते, उसका बैकअप नहीं कर सकते और वो कोई सी भी फोटोज ऐप में नहीं दिखने वाला, जो कि मैंने आपको पहले बता दिया। आपको मूव पे क्लिक करना है और नीचे आपसे पूछेगा अलाउ करने के लिए, जितने भी आइटम आप सेलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पर अलाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अलाउ पे क्लिक करेंगे और मूव टू फोल्डर पे काम करना चालू हो जाएगा और जैसे ही यहाँ पर मूव हो जाएगा और आपके वहां से मेन की जगह से वो हट जाएगा। लाइक जैसे कि मैंने यहाँ पर डाल दिया है, अगर मैं बाहर आके देखूंगा फोटोज में तो वो मेरी वीडियोस नहीं दिख रही होंगी जो कि पहले आ रही थी। आपको वापस यूटिलिटी में जाना होगा, यहाँ पर लॉक फोल्डर में जाना होगा, यहाँ पर अपना पिन पैटर्न जो भी आपका डालना है वो डालना होगा, उसके बाद वो वहाँ पर आपको दिख जाएगी। और अगर आप इसको वापस करना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो ही ऑप्शन मिलेंगे, मूव और डिलीट। मूव कर देंगे तो वापस उसी जगह पे चले आएगा जिस फोल्डर से आया, और डिलीट कर देंगे तो ये परमानेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगा। जैसे मैंने मूव करा तो आपसे पूछेगा और वो मूव हो जाएगा। सेम ऐसे ही अगर आपको लमसम यहाँ पर ऐड करना है बहुत सारी चीज़ों को, तो आपको यहाँ पर प्लस पे आइकन पे ऐड करना है। जितने भी आइटम को आपको ऐड करना है सबको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मूव पे क्लिक कर देना है, यहाँ पर मूव पे क्लिक कर देना है। वो आपसे पूछेगा आप आठ आइटम को मूव कर रहे हैं, आपको अलाउ कर देना है। जैसे ही आप अलाउ कर देंगे वापस वो चालू हो जाएगा और उसके बाद आप इजीली वहाँ से मूव आउट मूव इन कर सकते हैं। मूव हो जाएगा, जैसे कि आप इकट्ठे मूव कर रहे हैं और वैसे ही आप वहाँ से इकट्ठे इसको अनमूव भी कर सकते हैं। जैसे कि आप मल्टीपल सेलेक्ट करके यहाँ पर मूव कर रहे हैं, वैसे आप सिंगल सिंगल भी कर सकते हैं। जैसे कि आपने यहाँ पर मूव कर लिया, अगर आप चाहते हैं वापस सबको वापस करना तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ये सबको सेलेक्ट कर लेना है और आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा मूव और डिलीट का। आपको मूव फिर क्लिक कर देना है। मूव कर देंगे तो वापस वो सबके सब वहाँ पर चले जाएगा। अगर आप चाहते हैं पर्टिकुलर एक को करना, वो भी उसी जगह पर जाके आपको बार बार यहाँ पर नहीं आना पड़े, तो आप वहाँ से भी उसको मूव कर सकते हैं। वो भी मैं बता देता हूँ, पहले ये मूव हो जाए तो वो भी बता देता हूँ आपको। सिंपल उस फोटोज़ या वीडियोस पे जाना है जिसको यहाँ पर आपको मूव करना है। उस पर जाने के बाद उसको वापस थ्री डॉट्स पे जाएंगे, वहाँ पर आपको मिल जाएगा मूव टू लॉक फोल्डर का, जो कि बहुत शानदार ऑप्शन लगा है मुझे। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों आपको ये फीचर कैसा लगा और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, तो ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों मुझे। जितना ज़्यादा डाटा होगा उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर आपका कम डाटा है या कम एमबी का डाटा है तो बहुत जल्दी हो जाएगा, और जितना ज़्यादा डाटा होगा, जितनी ज़्यादा एमबी का, तो उतना ज़्यादा टाइम लेगा कंज्यूम। ये हो गया है। अगर आपको किसी पर्टिकुलर फ़ोटोज़ को या वीडियोस को करना है, आपको जैसे मान लीजिए आपको किसी फ़ोटोज़ या वीडियोस को करना है, तो आपको वापस यहाँ फ़ोटोज़ पे आना है, लाइक मुझे इसको करना है तो मैं यहाँ पर गया। यहाँ पर जाने के बाद आपको जाना है थ्री डॉट्स पे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मूव टू लॉक फोल्डर। आप पर्टिकुलर उसी में जाके आपको उस पर क्लिक करना है, मूव करना है और आपको ये अलाउ पूछेगा, आपको अलाउ कर देना और ये मूव हो जाएगा विदाउट पासवर्ड। आप बाद में जब भी चाहे कभी भी उसको देख सकते हैं। जैसे ये मूव हो गया है, अब अगर मैं अब जाऊँगा वहाँ पर यूटिलिटी में तो आपको वहाँ पर दिख जाएगा। तो आप देखेंगे ये फोटोज़ या वीडियोज़ आ गई है। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और ज़रूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मैं जल्द से जल्द टेन के तक पहुंच सकूं और उसके और अच्छी अच्छी वीडियोस लाने की कोशिश करूं। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।